So welcome back friends. दोस्तों आज ये मेरे पास एक SMPS है जो कि मेरे एक सब्सक्राइबर हैं मिस्टर शंकर महाराणा करके। इन्होंने उड़ीसा से मेरे को ये सप्लाई भेजी है repair के लिए और साथ में इन्होंने एक ये लेटर भी भेजी है जिसमें लिख रहे हैं, dear sir, first of all thank you for saving my request and I have sent this 5 volt 1 ampere SMPS charger to your address. I hope it works with its proper repairing. Please make a YouTube video of it. Shankar Maharana, Odisha. तो इन्होंने रिक्वेस्ट की है कि इसको आप repair कर दें, लेकिन साथ साथ इसकी एक यूट्यूब वीडियो भी बनाएं। तो ठीक है शंकर जी, आपकी रिक्वेस्ट मैंने ले ली है और आज हम ये जो सप्लाई है आपने जो भेजी है इसको repair करते हैं। फिज़िकली अगर इस सप्लाई को अगर हम देखें तो फिज़िकली तो इसमें कुछ भी डैमेज नहीं दिख रहा है हमें कंपोनेंट। दूसरी तरफ से देखें तो इसमें यहाँ काम किया हुआ है कुछ, यहाँ पर भी किया हुआ है, तो यहाँ कुछ काम भी किया हुआ है। I hope कि आपने ओरिजिनल कंपोनेंट इसमें रखे होंगे, कोई चेंज नहीं कर दिए होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज हम इसी सप्लाई को repair करते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो शंकर जी ने जो मेरे को बताया है इस सप्लाई के बारे में, वो ये कह रहे हैं कि इसमें आउटपुट वोल्टेज तो आ रही है लेकिन वोल्टेज फ्लक्चुएट हो रही है। तो ठीक है शंकर जी, सबसे पहले हम मल्टीमीटर यहाँ लाते हैं फ्रेम में और इसकी पहले इनपुट टर्मिनल चेक करते हैं कि वो शॉर्ट तो नहीं है। हालांकि वो तो कह रहे हैं कि इसमें आउटपुट फ्लक्चुएट हो रही है, बट हमारा जो प्रोसीजर है हम अपने प्रोसीजर को फॉलो करते हुए पहले हम इनपुट साइड को कंटिन्यूटी के लिए देखेंगे कि वहाँ कोई शॉर्टिंग तो नहीं है। तो मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी पे सेट कर लेते हैं और इस सप्लाई की इनपुट साइड, ये इसकी इनपुट साइड है, तो यहाँ पर हम इसको शॉर्टिंग के लिए एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ कोई शॉर्टिंग नहीं है। तो अब हम इसको सीरीज़ लैम्प के थ्रू कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये इसमें मैंने सोल्डर कर दिया है दोस्तों, और मल्टीमीटर को हम 20 वोल्ट डीसी पे सेट करते हैं। और अब मैं इसको पावर ऑन करता हूँ। ये मैंने पावर ऑन कर दिया है इसकी, और हम सीधे ही पहले इसकी आउटपुट चेक कर लेते हैं। आउटपुट टर्मिनल इसका ये इसके आउटपुट टर्मिनल हैं, ये दो। तो यहाँ पर हम इसकी आउटपुट को चेक कर लेते हैं क्या आ रही है। एक मिनट, ये थोड़ी अनस्टेबल हो रही है, इसके नीचे थोड़ा कुछ बेस दे देते हैं। तो ये अपना नेगेटिव साइड हो गई और ये हो गई हमारी पॉजिटिव। तो देखिए दोस्तों, ये 5 वोल्ट की पावर सप्लाई है, लेकिन आउटपुट इसकी वोल्टेज जो है वो इस तरह से फ्लक्चुएट हो रही है। अब वोल्टेज फ्लक्चुएट होने के कारण क्या होते हैं? आउटपुट वोल्टेज जब भी फ्लक्चुएट होती है उसके दो तीन कारण होते हैं। पहला ये कि आपकी जो पीडब्ल्यूएम सेक्शन है वहाँ से कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा जो आपका फीडबैक सेक्शन है उसमें कुछ फॉल्ट हो सकता है जिसकी वजह से इस तरह से प्रॉब्लम आती है। और तीसरी प्रॉब्लम ऑक्सिलरी जो हमारा वीसीसी कैपेसिटर होता है वो ख़राब हो सकता है, उसकी वजह से भी ये इशू आता है। तो चलिए पहले हम इसको स्टेप बाय स्टेप हम चेक कर लेते हैं। इस पावर सप्लाई के अंदर में आप यदि देखेंगे तो यहाँ दो डीसी बल्क कैपेसिटर लगे हुए हैं, ये दोनों। तो यहाँ पर ये एक कैपेसिटर ये लगा हुआ है और दूसरा कैपेसिटर यहाँ लगा हुआ है, और बीच में ये दोनों कैपेसिटर सीरीज से कनेक्टेड हैं। यानी कि पहले कैपेसिटर का नेगेटिव टर्मिनल यहाँ है, पॉजिटिव यहाँ लगा है, फिर पॉजिटिव से एक ट्रैक जा रहा है दूसरे कैपेसिटर के नेगेटिव में और फिर उसका दूसरा टर्मिनल पॉजिटिव लाइन में जा रहा है हमारा। ये हमारा ब्रिज है, यहाँ से ये पॉजिटिव लाइन इसको जा रही है और नेगेटिव लाइन इसको जा रही है। तो इसमें दो कैपेसिटर को सीरीज़ में लगा रखा हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है। हम इसमें जो बाहर के जो टर्मिनल हैं वहाँ पर वोल्टेज एक बार चेक कर लेते हैं। तो मल्टीमीटर को हम 600 वोल्ट पे सेट कर लेते हैं और अब हम यहाँ कैपेसिटर पे वोल्टेज अगर देखते हैं तो ये डीसी बल्क कैपेसिटर जो है दोस्तों, यहाँ भी वोल्टेज काफ़ी फ्लक्चुएट कर रही है। देखिए इतनी ज़्यादा फ्लक्चुएशन यहाँ नहीं होनी चाहिए। तो पहले तो यहीं पे कुछ प्रॉब्लम है। एक बार सप्लाई को बंद करते हैं हम। ये वोल्टेज डाउन हो गई है। इस एक कैपेसिटर पे वोल्टेज दिखा रहा है और एक पे नहीं दिखा रहा है, तो इस ट्रैक में भी कुछ गड़बड़ लग रही है। ये जो ट्रैक है ये भी इसका कुछ ठीक नहीं लग रहा है मुझे। इसमें एक बार कंटिन्यूटी पे हम ट्रैक चेक कर लेते हैं इसका। देखिए दोस्तों, ये कंटिन्यूटी पे मैंने मल्टीमीटर रखा है और ये ट्रैक यहाँ से यहाँ जा रहा है, लेकिन यहाँ कोई कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा है ये आपस में, यानी कि इस पॉइंट पे कुछ प्रॉब्लम है। एक बार हम इस ट्रैक को ठीक कर लेते हैं पहले।
यहाँ थोड़ी सोल्डर पेस्ट लगा दी है और इसको पहले यहाँ सोल्डर कर लेते हैं। तो ये सोल्डर कर दिया है। अब इसको एक बार दोबारा देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, अब कंटिन्यूटी आ रही है, यानी कि यहाँ से एक ट्रैक भी इसका जो है क्रैक हो गया होगा, तो कभी लूज़ कनेक्शन हो गया उसमें और कभी कनेक्ट हो रहा था कभी नहीं हो रहा था। अब ये ट्रैक हमारा ओके है। अब हम इसको दोबारा से सप्लाई दे के देखते हैं कि हमारी कैपेसिटर के अक्रॉस में जो वोल्टेज फ्लक्चुएट हो रही थी वो ठीक हुई है कि नहीं हुई। मल्टीमीटर को हम 600 वोल्ट पे करते हैं डीसी पे, और अब मैं पावर ऑन कर रहा हूँ। ये पावर ऑन कर दिए मैंने। अब डीसी बल्क कैपेसिटर के अक्रॉस में वोल्टेज देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, अभी तक वोल्टेज फ्लक्चुएट हो रही थी, वो ट्रैक ओपन होने के कारण ऐसा हो रहा था। आप देखिए वोल्टेज बिल्कुल इसकी स्टेबल हो गई है, 324 325 वोल्ट के आसपास आ रहा है। अब एक बार इसकी आउटपुट दोबारा देख लेते हैं, हो सकता है वो भी ठीक हो गई हो, यही फॉल्ट हो इसमें। आउटपुट तो अभी भी फ्लक्चुएट हो रही है दोस्तों, तो इसका मतलब इसमें कुछ और भी फॉल्ट है। तो अब आउटपुट फ्लक्चुएशन हो रही है तो हमारा स्टेप बाय स्टेप जो प्रोसीजर होता है, पहले हमारा इनपुट लाइन, तो इनपुट लाइन तो हमने इसकी ठीक कर ली, इसमें प्रॉब्लम थी, हमने इसके कैपेसिटर को दोबारा से सोल्डर कर दिया, तो ये इनपुट सेक्शन हमारा ओके हो गया, 325 वोल्ट हमें स्टेबल मिल रहे हैं यहाँ। अब इनपुट सेक्शन के बाद अगला सेक्शन आता है दोस्तों पीडब्ल्यूएम सेक्शन। तो पीडब्ल्यूएम सेक्शन में क्या होता है, वहाँ पर तो स्विचिंग होनी है, तो हम स्विचिंग चेक कर लेते हैं कि स्विचिंग प्रॉपर हो रही है कि नहीं हो रही है। तो ये ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग के दोनों टर्मिनल हैं, ये कैपेसिटर का पॉजिटिव है, यहाँ से ये सीधा कनेक्शन इसमें आ गया ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग पे, और जो दूसरा टर्मिनल है प्राइमरी वाइंडिंग का वो आपका यहाँ से ये ट्रांजिस्टर या मॉसफेट जो भी लगा है वहाँ से आ रहा है। तो ये प्राइमरी वाइंडिंग हो गई। तो हम प्राइमरी वाइंडिंग पे अपने मल्टीमीटर को डी सी सिक्स हंड्रेड पे रखते हुए प्राइमरी वाइंडिंग पे हम स्विचिंग के लिए चेक करेंगे कि वन आता है कि नहीं।
देखिए दोस्तों, इसमें वन तो आ रहा है, लेकिन उसके बाद थोड़ी देर में ही वो हट जाता है। अब हटना नहीं चाहिए, ये कॉन्टीन्यूअस स्विचिंग होनी चाहिए यहाँ पर। अगर ये वन आने के बाद में फिर से रीडिंग आ जा रही है बार बार, तो इसका मतलब ये है कि जो हमारा ये स्विचिंग आईसी लगा हुआ है ये बार बार रीस्टार्ट हो रहा है। तो बार बार रीस्टार्ट होने की वजह से क्या होता है कि वो जब वो दोबारा ऑन होता है, वो स्विचिंग करता है, तो हमारे यहाँ पर हमें वन आ जाता है हमारे इस पर, और फिर उसके बाद वो बंद हो जाता है, तो फिर ये रीडिंग आने लग जाती है। फिर थोड़ी देर बाद वो फिर से ऑन होता है और फिर स्विचिंग करता है, फिर वन आता है, फिर उसके बाद वो बंद हो जाता है और ये रीडिंग आने लग जाती है। तो इसका मतलब ये है कि ये स्विचिंग आईसी हमारा बार बार रीस्टार्ट हो रहा है और इसी की वजह से आउटपुट में हमें वोल्टेज प्रॉपर नहीं मिल रहे हैं, वो भी उसके साथ साथ फ्लक्चुएट कर रहे हैं, क्योंकि स्विचिंग बार बार रुक रही है, हो रही है, रुक रही है, हो रही है, इसी वजह से आउटपुट की वोल्टेज भी बढ़ रहे हैं, घट रहे हैं, बढ़ रहे हैं, घट रहे हैं। जब जब स्विचिंग होती है वोल्टेज बढ़ते हैं, जब जैसे ही वो स्विचिंग बंद होती है ये वोल्टेज ड्रॉप होने लग जाते हैं आउटपुट में। तो अब हमने ये तो समझ लिया कि हमारी आईसी रीस्टार्ट हो रही है, पर अब वो रीस्टार्ट हो रही है इसका क्या कारण हो सकता है दोस्तों? देखिए दोस्तों, आईसी रीस्टार्ट होने के कारण तो कई होते हैं, लेकिन सबसे मेन जो कारण होते हैं वो दो सेक्शन से होते हैं। एक तो वीसीसी सेक्शन से, जो हमारा वीसीसी कैपेसिटर है, हो सकता है वो ख़राब है, वो करंट को होल्ड नहीं कर पा रहा है, और जिस वजह से आईसी जैसे ही स्टार्ट होती है वो कैपेसिटर की वोल्टेज ड्रॉप हो जाती है और वो आईसी जो है वो बंद हो जाती है। और फिर से वो ये स्टार्टअप रजिस्टर यहाँ लगी हुई हैं तीन, इनके थ्रू फिर से थोड़ा थोड़ा करंट आता है, वापस वो उस कैपेसिटर को चार्ज करता है, वीसीसी कैपेसिटर को। फिर से जब वोल्टेज ऊपर आती है फिर से दोबारा आईसी स्टार्ट होता है। जैसे ही स्टार्ट होता है, अब वो कैपेसिटर आपका अगर ठीक नहीं है तो जैसे ही आईसी स्टार्ट होगा ये स्टार्टअप वोल्टेज से, तो वो इतना करंट इसमें होता नहीं है कि वो आईसी को कॉन्टीन्यूसली स्विचिंग करा सके, तो आईसी इमीडिएटली फिर से बंद हो जाता है। तो यहाँ पर यही हो रहा है। तो एक कारण तो ये वीसीसी सेक्शन से हो सकता है। दूसरा कारण होता है दोस्तों फीडबैक सेक्शन से भी, कि अगर फीडबैक सेक्शन से फीडबैक ही नहीं आ रहा है तो भी आईसी क्या करता है कि वो कॉन्टीन्यूस स्विचिंग करता है कि फीडबैक आ जाए, उसको लगता है वहाँ वोल्टेज कम है। जब वो अपनी फुल ड्यूटी साइकिल पे स्विचिंग करता है, उसके बाद भी अगर उसको फीडबैक नहीं मिलता है तो आईसी वो ओवरलोड कंडीशन में चला जाता है और ओवरलोड कंडीशन में वो रीस्टार्ट होता है। तो ये रीस्टार्ट होने के कारण है। तो पहला कारण है वीसीसी सेक्शन से और दूसरा कारण है फीडबैक सेक्शन से। तो पहले हम वीसीसी सेक्शन को चेक करेंगे, अगर वो ओके है तो फिर हम फीडबैक सेक्शन पे आएंगे, क्योंकि यहाँ फीडबैक सेक्शन पे भी कुछ काम हुआ हुआ है तो हो सकता है फॉल्ट इसी सेक्शन में हो। बट हम जो प्रोसीजर है हमारा, हम अपने प्रोसीजर को फॉलो करते हुए यहाँ पर पहुँचेंगे। ठीक है दोस्तों, तो अब हम वीसीसी सेक्शन को चेक करते हैं कि आईसी का जो वीसीसी कैपेसिटर और ऑक्सिलरी वाइंडिंग वाला जो सेक्शन है उसको हम चेक कर लेते हैं कि क्या वो कैपेसिटर आईसी को पूरी पावर दे पा रहा है चलने के लिए या नहीं। तो ये हमारी प्राइमरी वाइंडिंग के दो टर्मिनल हैं और ये इसके साथ ये जो दो टर्मिनल हैं ये हमारी ऑक्सिलरी वाइंडिंग के टर्मिनल हैं। तो ऑक्सिलरी वाइंडिंग के ये टर्मिनल हैं और अगर हम इसको पलट के देखें तो यहाँ हम देख सकते हैं कि ये ऑक्सिलरी वाइंडिंग से ये एक डायोड यहाँ लगा हुआ है और उसके बाद ये वीसीसी कैपेसिटर यहाँ लगा हुआ है। ये वीसीसी कैपेसिटर भी बदला हुआ लग रहा है, शायद उन्होंने बदला होगा, तो कोई बात नहीं। तो हम ये डायोड और ये वीसीसी कैपेसिटर है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम इस वीसीसी कैपेसिटर पे कितने वोल्टेज आ रहे हैं उसको चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर को हम दोस्तों 20 पे रख लेते हैं डीसी पे, और वीसीसी कैपेसिटर को चेक करने के लिए ये हमारा ग्राउंड टर्मिनल हो गया, ये हमारा ग्राउंड हो गया और ये हमारा वीसीसी कैपेसिटर है। तो आप देखेंगे यहाँ वीसीसी कैपेसिटर पे भी वोल्टेज जो है वो फ्लक्चुएट हो रहे हैं। तो यहाँ वोल्टेज फ्लक्चुएट नहीं होने चाहिए। तो हम एक बार इसको पावर को ऑफ करते हैं इसमें, और हम पहले उसके डायोड को चेक करते हैं जो ऑक्सिलरी वाइंडिंग पे लगा है। तो ऑक्सिलरी वाइंडिंग का डायोड जो है हमारा कहाँ लगा है, ये लगा है। चलिए हम इसको ऊपर से ही चेक कर लेते हैं। देखिए इस तरफ से तो कोई रीडिंग नहीं आ रहा है। अब हम प्रोब को चेंज कर लेते हैं। इस तरफ से रीडिंग दे रहा है ये, इसका मतलब ये डायोड ओके है। और डायोड के पीछे क्या चल रहा है, तो ये डायोड ये है, यहाँ से ये डायोड यहाँ आया, यहाँ से ये बीच में एक रेजिस्टेंस लगी हुई है और ये हमारी ऑक्सिलरी वाइंडिंग है। तो ये जो रेजिस्टेंस लगी है इसकी वैल्यू है, इस पे लिखा है दोस्तों 220, यानी कि ये 22 ओम की रेजिस्टेंस है दोस्तों। तो 22 ओम की रेजिस्टेंस है, हम इसको भी एक बार इस चेक कर लेते हैं। तो ये तो कंटिन्यूटी देना चाहिए इसको, यहाँ तो कोई कंटिन्यूटी नहीं आ रही है, यहाँ कोई भी कंटिन्यूटी नहीं आ रही है दोस्तों। देखिए दोस्तों ये जो ऑक्सिलरी वाइंडिंग है, ये ऑक्सिलरी वाइंडिंग से यहाँ से ये एक रेजिस्टेंस लगी हुई है 22 ओम की, उसके बाद यहाँ से डायोड लगा है और डायोड यहाँ पर आ गया, यहाँ से ये इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे यहाँ हमारा कैपेसिटर लगा है वीसीसी।
अब प्रॉब्लम क्या हो रही है कि ये जो ऑक्सिलरी वाइंडिंग है, यहाँ से ये जो वोल्टेज यहाँ जो बनेंगे ऑक्सिलरी वाइंडिंग में, ये इस रेजिस्टेंस के थ्रू डायोड में जा रहे हैं, लेकिन ये रेजिस्टेंस जो है हमारी, ये बिल्कुल भी कंटिन्यूटी नहीं दे रही है। आप देखिए मीटर में, ये देखिए मैं मीटर शॉर्ट करके दिखाता हूँ तो मीटर सही है हमारा, लेकिन रेजिस्टेंस पे मैं लगा रहा हूँ तो यहाँ कोई कंटिन्यूटी नहीं आ रही है दोस्तों। तो इसका मतलब ये है कि ये रेजिस्टेंस हमारी ओपन हो गई है। तो अगर ये रेजिस्टेंस हमारी ओपन हो गई है तो जो वोल्टेज ऑक्सिलरी वाइंडिंग में बन रहे हैं वो तो यहाँ से पास ही नहीं होंगे इस डायोड के थ्रू। ये रेजिस्टेंस ओपन है तो यहाँ से वोल्टेज पास ही नहीं होंगे, और वोल्टेज पास नहीं होंगे तो क्या होगा, ये हमारा जो वीसीसी कैपेसिटर है ये उसी से चार्ज होता है, तो वो चार्ज नहीं होगा। तो इसका मतलब ये है दोस्तों, हमें फॉल्ट मिल गया है। फॉल्ट क्या है कि ये जो वीसीसी कैपेसिटर है जो इस स्विचिंग आईसी को पावर देता है चलने के लिए कॉन्टिन्यूसली, उस वीसीसी कैपेसिटर को ऑक्सिलरी वाइंडिंग चार्ज करती है। लेकिन क्योंकि ये रेजिस्टेंस ओपन हो गई है तो ये ऑक्सिलरी वाइंडिंग में जो वोल्टेज बन रहे हैं वो यहाँ इस कैपेसिटर तक पहुँच ही नहीं रहे हैं। तो फिर ये इस पे वोल्टेज कहाँ से आ रहे हैं? ये जो स्टार्टअप रजिस्टर है दोस्तों, यहाँ से होते हुए वोल्टेज इस कैपेसिटर पे पहुँच रहे हैं। यानी कि जो हमारी आईसी स्विचिंग आईसी है वो सिर्फ और सिर्फ ये स्टार्टअप वोल्टेज के दम पर ही चल रही है, और जैसे ही वो स्टार्ट होती है उसको और करंट की ज़रूरत होती है तो वो करंट यहाँ से मिलता नहीं है, वो आईसी बंद हो जाती है। फिर थोड़ी देर के बाद वो स्टार्ट होती है और फिर उसको करंट चाहिए, वो करंट पूरा मिलता नहीं है यहाँ से, वो बंद हो जाती है। तो वो करंट देने के लिए ये वीसीसी कैपेसिटर लगाया गया है जो कि ऑक्सिलरी वाइंडिंग के थ्रू करंट प्रोवाइड करता है आईसी को चलने के लिए। तो अब हमारी समस्या क्या है कि ये रेजिस्टेंस ख़राब है, तो हम इस रेजिस्टेंस को एक बार निकालते हैं और इसको बदल के देखते हैं दोस्तों। तो ये रेजिस्टेंस को अब हमने यहाँ से निकाल दिया है, तो अब हम इसकी सेम वैल्यू की एक रेजिस्टेंस इसमें लगाते हैं। तो 22 ओम की रेजिस्टेंस भी पहले देखनी पड़ेगी अपने पास है या नहीं है। तो 22 ओम की रेजिस्टेंस तो दोस्तों अभी मेरे पास है नहीं एसएमडी में, तो हम क्या कर सकते हैं इसकी जगह पे हम इसको डायरेक्ट कर देते हैं। बहुत लो वैल्यू की रेजिस्टेंस है, कोई दिक्कत नहीं है। हम इसको, इस ट्रैक को हम शॉर्ट कर देते हैं यहाँ पे।
तो यहाँ दोस्तों मैंने अब यहाँ पर एक वायर का टुकड़ा लगा के इसको जंपर कर दिया है, क्योंकि 22 ओम की रेजिस्टेंस मेरे पास एसएमडी में अभी पड़ी नहीं हुई है, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी हमें। तो अब हमने इसको जंपर कर दिया है। अब मैं इसमें पावर ऑन करके देखता हूँ कि हमारी वीसीसी कैपेसिटर पे वोल्टेज जो फ्लक्चुएट हो रही थी वो अब स्टेबल हुई है कि नहीं हुई है। तो ये हमारा वीसीसी कैपेसिटर हो गया, इसको तो ये हमारा वीसीसी कैपेसिटर हो गया और ये हमारा ग्राउंड टर्मिनल हो गया। देखिए दोस्तों अब इसमें वोल्टेज जो है हमारा वीसीसी कैपेसिटर पे वोल्टेज स्टेबल हो गए हैं। देखिए तो वो एक रेजिस्टेंस की वजह से ये इशू आ रहा था, क्योंकि ऑक्सिलरी वाइंडिंग से जो वोल्टेज बन रहे थे वो वीसीसी कैपेसिटर पे पहुंच ही नहीं रहे थे। तो अब ये स्टेबल है। अब हम आउटपुट चेक कर लेते हैं। देखिए आउटपुट भी अब हमारे स्टेबल हो गए 4.8 वोल्ट के करीब, और ये 5 वोल्ट आने चाहिए, ये भी 5 वोल्ट क्यों नहीं आ रहे हैं? यहाँ पर या तो ये रेजिस्टेंस जो इन्होंने चेंज किए होंगे पहले से, इसकी वैल्यू में या तो कुछ अंतर आ गया है जिसकी वजह से ये अब 5 वोल्ट नहीं दिखा रहा है। यहाँ पर 4.8 वोल्ट के करीब आ रहे हैं, 4.84 के। तो अब ये जो फीडबैक के रजिस्टर हैं इसकी वैल्यू को हमें करेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद हमें 5 वोल्ट यहाँ पर मिलने लगेंगे दोस्तों। तो ये दोस्तों मैंने अब इसकी फीडबैक की रेजिस्टेंस भी चेंज कर दी है दोनों। उन्होंने कोई गलत वैल्यू की रेजिस्टेंस लगा दी थी जिसकी वजह से 4.84 वोल्ट के करीब हमें आउटपुट आ रही थी। तो क्योंकि हमें 5 वोल्ट चाहिए, तो 5 वोल्ट के केस में क्या होता है कि जो आपकी ये वोल्टेज डिवाइडर रेजिस्टेंस हैं, आप दोनों रेजिस्टेंस को सेम वैल्यू की लगा देंगे तो आपको 5 वोल्ट मिल जाएगी। तो उनकी रेजिस्टेंस की वैल्यू अलग-अलग थी, मैंने दोनों रेजिस्टेंस को रिमूव कर दिया और मैंने 10K की दो रेजिस्टेंस यहाँ पर लगा दी हैं। और अब इसके बाद आप देखिए इसकी वोल्टेज अब बिल्कुल सही हो गई है। देखिए अब इसमें पूरा 4.97 वोल्ट आ रहे हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारी SMPS अब बिल्कुल ओके हो गई है। तो इसमें फॉल्ट फाइंडिंग हमने कैसे की वो आपने स्टेप बाय स्टेप देखा। हमने पहले इनपुट सेक्शन चेक किया जहाँ पर डीसी बल्क कैपेसिटर जो था उस पर वोल्टेज बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट हो रही थी। तो हमने फाइंड आउट किया कि उसका एक ट्रैक ओपन हो रहा था, तो हमने उस ट्रैक को फिक्स कर दिया, ये वाला जो ट्रैक था। उसके बाद हमारा डीसी बल्क कैपेसिटर पे हमारी वोल्टेज जो थी वो स्टेबल हो गई। तो इसका मतलब हमारा इनपुट सेक्शन अब ओके हो गया। अब इसके बाद हम आगे आए और आगे आके हमने PWM सेक्शन को चेक किया। PWM सेक्शन में हमने स्विचिंग चेक की पहले उसकी, तो स्विचिंग जो है वो सही नहीं हो रही थी, उसमें मतलब कॉन्टीन्यूस स्विचिंग नहीं हो रही थी।
उसमें बार बार वन आ जा रहा था हमारे मीटर पे और उसके बाद ही रीडिंग आ जाती थी। तो रीडिंग नहीं आनी चाहिए, वन के बाद में रीडिंग नहीं आनी चाहिए। अब देखते हैं, अब हमने इसको ठीक कर लिया तो अब हमें क्या दिखता है इसके अंदर। देखिए देखिए अब रीडिंग नहीं आ रही है, लगातार वन आ रहा है। देखिए ये मैंने हटा लिया, अब इसको मैंने वापस लगाया तो आप देखेंगे कि इसमें वन आ रहा है और रीडिंग नहीं आ रही है। तो अब इसमें स्विचिंग कॉन्टीन्यूस हो रही है। तो आज दोस्तों आपको एक नई चीज़ सीखने को मिली होगी कि जब भी आप स्विचिंग चेक कर रहे हैं तो आप ये देखें कि वन आने के बाद में रीडिंग नहीं आनी चाहिए। अगर रीडिंग आ रही है तो इसका मतलब ये है कि स्विचिंग कॉन्टीन्यूसली नहीं हो रही है, आईसी रीस्टार्ट हो रहा है या कुछ समस्या हो रही है वहाँ पर। जब भी आप मल्टीमीटर को स्विचिंग के लिए चेक करें तो वहाँ पर वन जब आ जाए तो वन के बाद रीडिंग नहीं आनी चाहिए। तो अब हमने इसको फिक्स कर लिया। हमारी प्रॉब्लम क्या निकली थी कि ऑक्सिलरी कॉयल से जो डायोड लगा होता है उसके बीच में एक रेजिस्टेंस लगी हुई थी 22 ओम्स की, तो वो रेजिस्टेंस भी ओपन हो गई थी। तो हमने इस उस रेजिस्टेंस को यहाँ हमने हटा दिया। सेम वैल्यू की मेरे पास नहीं थी तो वो मैंने इसको डायरेक्ट कर दिया है, तो उससे कोई समस्या नहीं है। वो काफ़ी लो वैल्यू की रेजिस्टेंस है, मेरे पास होती तो मैं लगा देता, पर नहीं है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो हमने इस लाइन को डायरेक्ट कर दिया। तो पहले जो वीसीसी कैपेसिटर को ऑक्सिलरी कॉयल से वोल्टेज नहीं मिल रहे थे तो वो रेजिस्टेंस ओपन होने की वजह से हो रहा था। उस रेजिस्टेंस को हमने रिप्लेस कर दिया, उसकी जगह हमने डायरेक्ट लाइन कर दी। अब वो वोल्टेज ऑक्सिलरी कॉयल के वीसीसी कैपेसिटर पे जा रहे हैं और वीसीसी कैपेसिटर जो है वो प्रॉपरली चार्ज हो रहा है, और उसके प्रॉपरली चार्ज होने से हमारा जो स्विचिंग आईसी है वो कंटिन्यूसली स्विचिंग कर रहा है, वो अब रुक नहीं रहा है बीच में। ये सब करने के बाद जब हमने आउटपुट वोल्टेज चेक की तो हमें वोल्टेज मिल रही थी 4.8 वोल्ट। तो ये जिन्होंने मेरे को रिपेयर के लिए भेजा है उन्होंने भी कुछ ट्राई किया होगा, तो उस केस में उन्होंने कुछ रेजिस्टेंस की वैल्यू इसकी चेंज कर दी थी, जो वोल्टेज डिवाइडर रेजिस्टेंस होती हैं टी एल फोर थ्री वन के साथ में। तो मैंने दोनों रेजिस्टेंस को रिमूव कर दिया और दोनों की जगह पे टेन के की रेजिस्टेंस लगा दी है। और टेन के की रेजिस्टेंस लगाने के बाद में अब हमें वोल्टेज जो है 5 वोल्ट के स्टेबल वोल्टेज अब मिल रहे हैं। ये देखिए, देखिए 4.97 वोल्ट अब आ गए हैं यहाँ पर। तो इस तरह से ये हमारी पावर सप्लाई जो है अब ये बिल्कुल ओके हो गई है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि इस रिपेयर से आज आपने काफ़ी चीज़ें सीखी होंगी। नहीं, अगर आपकी कोई भी कन्फ्यूजन हो आप नीचे कमेंट में लिखें तो मैं उसका आपको आंसर दे दूंगा दोस्तों। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर इसको लाइक करें, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। मैं आपको जल्दी अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।